तो सबसे पहले एक इनमें से जो अगले दिन हम एक घनमूल आपके पास बना के दिए होंगे, जो मेरे बड़े भाई नहीं देख पाए होंगे, एक बार उनका एक रिपीट कर देते हैं ताकि आपका vargarmul और ghanmool दोनों एक ही साथ कंप्लीट हो जाए। तो एक देख लीजिए पीछे वाला कैसे इनका हम लोग पहले कर लेते हैं cube. तो तीन का cube होता है सत्ताईस, कितना होता है? सत्ताईस होता है। एक देख लीजिए, उसके बाद सेकेंडों सेकेंड में घन, तो ये हो चुका है, वीडियो इसका आपके पास भेज चुके हैं और vargarmul बताने वाले हैं सेकेंडों सेकेंड में। तो एक इनका देख लीजिए, तो एक का होता है एक, यानी इनका हम लोग घन करते हैं, तो दोनों का घन अलग अलग कर लेते हैं। उसके बाद हम इनको क्या करते हैं, देखिए इसके बाद हम लोग तीन का करेंगे वर्ग। पहले इनका घनमूल करेंगे तो अलग करेंगे, इनको अलग कर देंगे, इनका अलग कर देंगे। उसके बाद अब हम बीच वाले क्या करते हैं वर्ग, क्या करेंगे वर्ग। तो तीन का होता है वर्ग नौ होता है, और नौ का एक में गुना करेंगे तो नौ एकम नौ होगा। उस तरह एक का vargarmul करेंगे तो एक होगा और तीन में गुना करेंगे तो तीन होगा, यानी तीन एकम तीन हो जाएगा। अब उसके बाद हम लोग बीच वाले का दो गुना कर देते हैं, बीच वाले का दो गुना कर देते हैं, यानी तीन है तो छह कर देंगे, नौ है तो अठारह कर देंगे। उसके बाद इनको जोड़ दिया जाता है, उसके बाद इनको जोड़ लिया जाता है। यदि इस एक वीडियो से यदि आपको समझ में नहीं आता है तो पीछे वाले में जाके देख लीजिए, उसमें दस पंद्रह मिनट का वीडियो है, पूरा डिटेल है। अब हम इनको जोड़ देते हैं तो एक को एक होगा, छः और तीन नौ होगा, और नौ और अठारह कितना होगा, अठारह दो बीस और सात सत्ताईस को सात। एक ही डिजिट एक बार में लेना है और जो एक हासिल मिलता है कैरी उसको आगे दे देना है, ठीक है। तो सत्ताईस और एक सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस। एक बार और इनको रिपीट कर देते हैं, दोनों को घन करके किनारे किनारे कर देंगे, उन बीच वाले का वर्ग अब करेंगे, इनसे गुणा कर देंगे तो नौ हो जाएगा। एक का घन करेंगे तो एक होता है, तीन में करेंगे तो तीन एकम तीन होगा। इन बीच वाले का दो गुना कर देंगे तो तीन का दो गुना छह होता है और नौ का दो गुना अठारह होता है। उसके बाद इनको ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे और यही इनका उत्तर हो जाता है। क्लियर है। अब हम लोग चलते हैं घन निक-, वर्ग निकालने के लिए। अब कैसे वर्ग निकालेंगे, तो अब इनमें एक सेकेंडों सेकेंड में वर्ग कैसे निकाला जाए, यही हम लोग का मेन टॉपिक है, सही बात। तो अब हम देखिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ से हम लोग जोड़ा बनाते हैं। पहले वाले में देखिए घन वाले में घन बनाते हैं, यानी घन में ट्रिपल का बनाते हैं, कितने का, ट्रिपल का और वर्ग में दो का जोड़ा बनाते हैं। सबसे पहले कितने का, दो का बनाएंगे। समझ में आ गया कैसे? तो जोड़ा बनाने आपको आ चुका होगा और आ भी जाएगा कैसे होगा। तो देखिए यहाँ पे हम लोग जब वर्ग निकालना है तो जोड़ा बनाएंगे। अब देखेंगे कि छह नौ लास्ट में जो इकाई अंक पे जो नौ है वो देखेंगे इस लाइन में कहाँ कहाँ दिखता है। बहुत छोटी बात, थोड़ा सा समझाने में समय मेरे बड़े भाई लगेगा आपको, लेकिन आप पीछे नहीं हटेंगे, सेकेंडों सेकेंड में इनको बना लेंगे, ठीक है। तो आप देखेंगे नौ इस चार्ट में कहाँ कहाँ दिखता है, तो एक तीन में दिख रहा है और उसके बाद एक सात में दिख रहा है, एक सात, इसी में दोनों में देखिए नौ दिख रहा है आपको। उसके बाद तो अब जैसे इन दोनों में से जब नौ दिख रहा है तो की तो हम लोग का उत्तर इस तरह मिल सकता है कि तो वहां पे दो दो दिख रहा है, दोनों में से एक ही आपको चाहिए, एक ही चाहिए कि तो तीन या तो सात। तो हम जब दोनों में दो मिल गया तो दोनों में से हम रख लिए, एक तीन को ले लिए, एक सात को, इसलिए कि भी हम लोग का क्लियर हुआ नहीं है। क्लियर कौन करेगा अभी पता चलता है आपको, क्लियर करेगा कौन, तीन होगा कि नौ। उसके बाद अब हम लोग यहां से छोड़ेंगे, अब देखेंगे तेरह, तेरह को देखेंगे कहाँ कहाँ इसमें मिल सकता है, यानी इनके तेरह में इकाई अंक तीन है तो तीन देखिए कहाँ है, तीन इसमें कहीं नहीं है, न कहीं मिलेगा, न कहीं मिलेगा। तो उसके लिए अब क्या करना होगा, उसके लिए करना होगा कि तेरह किसी के बीच में तो आएगा, तेरह किसी के बीच में तो आएगा, इतना तो होगा, जब कंफर्म नहीं मिलेगा तो बीच में तो आएगा। तो आप जानते हैं कि तीन का, अब यहाँ पे तीन का नौ होता है और चार का सोलह, तो सोलह और नौ के, सोलह और नौ के बीच, इन्हीं के बीच में बारह होगा, इन दोनों के बीच में बारह होगा। तब हम लोग क्या करते हैं, अब देखिए यहाँ पे तीन ले लेते हैं और यहाँ पे ऊपर वाले में तीन इसलिए और नीचे वाले में चार ले लेते हैं। समझ में आ गया, तीन और चार ले लिए। अब इन दोनों का गुना करेंगे जब तो मिलेगा कितना, बारह मिलेगा। कितना मिलेगा, बारह मिलेगा। अब हम लोग देखिए बारह, तेरह बड़ा है कि बारह, तेरह बड़ा है किससे, बारह से, किससे, बारह से बड़ा है। तो जब बारह से बड़ा है तेरह, तो अब हम लोग देखिए क्या करते हैं, इनमें देखेंगे अब क्या करेंगे कि अब इसमें से जो बड़ा होगा, जो बड़ा होगा उसी को ले लेंगे, तो इनमें का बड़ा वाला ले लेंगे। कैसे, तीन में मिल रहा था और सात में, तो तीन और सात में बड़ा कौन है, सात है, तो यहाँ पे हम लोग सात ले लेंगे।
एक साथ क्लियर हो चुका है। उसके बाद अब हम लोग को क्या चाहिए, तीन और चार में, चार में जो पहले मिला है छोटा वाला उसको ले लीजिए तो मिल जाएगा सैंतीस। अब दोनों क्लियर हो चुका है कि तेरह उनहत्तर है, तो इनमें से vargarmul क्लियर हो चुका है। और यदि इसमें आपको क्लियर नहीं हुआ होगा तो दूसरे वाले में देखिए, इसमें तो आपको कंफर्म है कि क्लियर हो जाएगा कि कैसे होगा, कौन होगा। थोड़ा सा ध्यान आप देंगे, थोड़ा सा ध्यान आप देंगे तो पता चल जाएगा आपको। यदि एक बार में क्लियर नहीं होता है तो थोड़ा सा रिपीट कर लेंगे बैक करके, तो क्लियर भी हो जाएगा। अब यहाँ पे देखना है सैंतीस इक्कीस, तो यहाँ पे देखना एक कहाँ कहाँ मैच कर रहा है, कहाँ कहाँ मिल रहा है। तो एक देखिए यहाँ पे हम लोग को एक में मिल रहा है और नौ में मिल रहा है। तो पहले वाले में एक भर दिए और नीचे वाले में नौ, इसलिए कि कंफर्म कब होगा, जब गुना करेंगे हम लोग तब कंफर्म होगा। उनके बाद अब देखना है सैंतीस, तो सैंतीस हम लोग को मिलेगा किसमें, छत्तीस और उनचास के बीच में सैंतीस मिलेगा। छत्तीस और उनचास तो मिला क्या, छः और सात, इनका गुना करेंगे तो होगा बयालीस। कितना हुआ, बयालीस। तो बताइए बयालीस बड़ा है कि सैंतीस, जो बड़ा होगा देखेंगे। तो हम लोग को बयालीस से कोई मतलब नहीं है, देखना है, तुलना करना है सैंतीस से। किससे तुलना करना है, सैंतीस से तुलना करना है। तो देखिए सैंतीस छोटा है बयालीस से, तो इनमें का जो छोटा है उनको ले लेंगे। तो एक छोटा है कि नौ, एक छोटा है ना, तो हम लोग एक ले लेंगे। कितना लेंगे, एक लेंगे। बचा अब कितना, इनमें से फर्स्ट वाले को ले लेंगे, छोटा वाले को। किसको लेंगे, छोटे वाले को, पहले वाले को ले लेते हैं। तो हम लोग का मिला यहाँ पे छह, तो हो गया इकसठ। कितना हुआ, इकसठ। तो पता चल गया कि इनका सैंतीस इक्कीस का vargarmul कितना होता है, इकसठ। उसके बाद अगले वाला क्वेश्चन देखिए उनका क्या होता है। देखिए इसमें से तीस, अब ये तीसरा नंबर हो गया और ये वाला चौथा नंबर, इनका एक बार निकाला जाए। ये थोड़ा सा बड़ा है। अब आपको बताए हैं कि कभी भी जोड़े पे आप निकालेंगे तो हमने यहाँ पे जोड़ा उनतीस का बना लिया। अब देखेंगे कि यहाँ का जो उनतीस है, उनतीस के इकाई अंक पे नौ है। नौ कहाँ पे दिखता है, नौ आपको दिखेगा कितने जगह, दो जगह दिखेगा, कहाँ कहाँ, एक तीन में दिख रहा है और एक सात में, तो एक सात में और तीन में दिख रहा है आपको कि तो दो ही डिजिट के मिलेंगे, नहीं तो तीन के मिलेंगे, यही होगा। आप देखेंगे यहाँ पे भर लेते हैं एक, और नीचे वाले में है नहीं, ऊपर वाले में तीन है और नीचे वाले में नौ। उनके बाद अब देखिए, अब हम लोग क्या करते हैं, अब एक सौ इक्यावन देखना है और एक सौ इक्यावन सौ के बीच तक तो होगा नहीं, इक्कीस में जाएंगे तो एक सौ इक्कीस, ग्यारह में एक सौ इक्कीस है, बारह में एक सौ चौवालीस, तेरह में एक सौ उनहत्तर है। अब इन्हीं के बीच में हो सकता है मिलेगा, और हो सकता नहीं, कंफर्म है कि मिलेगा बारह और तेरह के बीच में कितना, एक सौ इक्यावन। तो जब बारह और तेरह के बीच में, तो बारह और तेरह का गुना करेंगे तो पता चलेगा कितना होगा, पता चलेगा कितना होगा। तो हम यहाँ पे बारह और तेरह का गुना कर लेते हैं, तो तीन का करेंगे तो छह होगा, बारह छत्तीस हो जाएगा, और बारह एकम बारह, तो कितना हुआ छः तीन दो पाँच और एक, एक सौ छप्पन। अब देखिए एक सौ छप्पन बड़ा है कि एक सौ इक्यावन, तो हम चेक कर चुके हैं कि बारह और तेरह का गुना करने में एक सौ छप्पन मिल रहा है। अब एक सौ छप्पन आप बताइए बड़ा है कि एक सौ इक्यावन, एक सौ इक्यावन छोटा है, तो इनमें से छोटा वाला लेंगे, इनमें से छोटा यानी नौ को नहीं लेंगे, तीन ले लेंगे। कितना ले लेंगे, तीन लेंगे। उसके बाद अब हम लोग क्या करते हैं, तीन ले लिए तो हम यहाँ इनका तीन मिला। अब हम लोग को एक सौ इक्यावन में करना है, तो एक सौ इक्यावन में बारह वाला लेंगे कि तेरह वाला, अब क्लियर करना है, छोटा वाला ले लेंगे, ऊपर वाला ले लेते हैं, तो ले लेते हैं बारह, तो हो गया एक सौ तेईस। यही हो गया इनका उत्तर। अब ये काम करेंगे, इनमें से एक आप कमेंट बॉक्स में बता देंगे कि इनका उत्तर कितना होगा, इनका उत्तर कितना होगा, और ये वीडियो आपको कैसा लगा, कैसा लगा। और एक बात बताएंगे, इस तरह का नियम और रूल कब काम करता है, जब पूर्ण वर्ग होगा तब। इसलिए कि मेरे बड़े भाई आप लोगों को फंसाना नहीं है, फंसाना नहीं है, आप लोग जागरूक हैं। तो इसका रूल काम करता है जब, कब, जब ये पूर्ण वर्ग होगा तब। और जब पूर्ण वर्ग नहीं होगा तो ये नियम काम आपके पास करेगा नहीं। तो सबसे ज्यादा ब्रह्मास्त्र कहा जाए यानी रामबाण कहा जाए, तो इसमें से कौन नियम आपको प्रत्येक दशा में निकाल सकता है, तो भाग विधि। कौन विधि? भाग विधि। तो ये बात सच्चाई बताने के लिए आप एक लाइक कर दीजिएगा, और यदि हमारा वीडियो आपके पास पहुंच चुका हो, सब्सक्राइब न किए हो तो इस तरह का वीडियो, अच्छे अच्छे वीडियो, बेसिक कंसेप्ट जानने के लिए हम लगे रहते हैं आप लोगों की सहायता में, तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप लोगों के पास ऐसे वीडियो पहुंचता रहे। और हैप्पी दिवाली। और हमें कमेंट में भी भेजिएगा कैसा आपके साथ बीता हैप्पी दिवाली।